बिहार में सड़क हादसों में लगातार इजाफा देखने को मिल रहा है। राज्य के अंदर शायद ही कोई ऐसा दिन होगा जहां सड़क हादसे की खबर नहीं निकल कर आती होगी। इस पर लगाम लगाने के लिए प्रशासन लगातार कोशिश कर रहा है, लेकिन इन सब के बावजूद सड़क दुर्घटना की घटनाएं कम नहीं हो रही हैं। रविवार को muzaffarpur से एक दुखद खबर निकलकर सामने आई, जहां बस और ट्रक की आमने-सामने टक्कर हो गई। इस सड़क हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई, जबकि कई लोग घायल हो गए। घटना के बारे में जो जानकारी आ रही है उसके अनुसार मनियारी थाना के काजिंडा चौक के पास बस और ट्रक की आमने-सामने टक्कर हो गई। इस सड़क हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई, जबकि कई लोग घायल हो गए। यात्रियों से भरी बस और ट्रक की सीधी टक्कर हुई है। इस घटना से मौके पर अफरा तफरी का माहौल हो गया। इस हादसे के बाद चीख पुकार मच गई। यह घटना muzaffarpur समस्तीपुर मुख्य मार्ग एन एच अट्ठाईस पर हुई है। इस सड़क हादसे की सूचना मिलते ही पुलिस टीम मौके पर पहुंच गई। इधर इस हादसे में बस चालक की मौत हो गई, जबकि बस बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया। हादसे के बाद चालक का शव बस में फंस गया था। कई यात्री इस हादसे में घायल हो गए। जख्मी लोगों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां इनका इलाज चल रहा है। दूसरी ओर इस पूरे मामले की जांच में पुलिस जुटी हुई है। आपको बताते हैं कि बिहार में सड़क दुर्घटनाओं का सिलसिला लगातार बढ़ते जा रहा है। ऐसे में कई जगहों पर सड़क दुर्घटना की सूचना आए दिन मिलती रहती है। सड़क दुर्घटना में कई लोगों ने अब तक अपनी जान गंवा चुका है। सड़क दुर्घटना की घटनाओं को देखते हुए राज्य सरकार ने कई योजनाओं की शुरुआत की, जिससे दुर्घटनाओं पर नियंत्रण किया जा सके। लेकिन प्रशासन और सरकार के लाख कोशिश के बावजूद भी सड़क दुर्घटनाओं में कमी नहीं आ रही है। हालांकि सड़कों पर यातायात नियमों को लेकर लगातार ड्राइव चलाया जा रहा है, जिससे लोगों के बीच ये जागरूकता फैलाई जाए कि ओवर स्पीड में वाहन नहीं चलाएं। लेकिन सड़क दुर्घटना वाले इलाके में तमाम प्रयास के बावजूद भी दुर्घटना लगातार हो ही रही है। हालांकि इस बीच muzaffarpur से जो खबर निकल के सामने आई वो दिल को दहला देने वाली है। आपको बता दें कि बिहार सरकार सड़क दुर्घटना में कमी लाने के लिए परिवहन विभाग के तरफ से लगातार कई अभियान भी चलाए जा रहे हैं, जिसका असर आम जगहों पर तो दिखता है, लेकिन रफ ड्राइविंग करने वाले लोगों पर इसका असर कोई नहीं पड़ता है। यही वजह है कि आए दिन बिहार के हर कोने से सड़क दुर्घटना की खबरें निकलकर सामने आती है, जहां कई लोग काल के गाल में समा जाते हैं।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.